Hello friend, welcome to the channel Solution. आज के इस बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो में हम बात करने वाले हैं structure and function of cell. ये वीडियो थोड़ा लंबा जाएगा क्योंकि इसमें सेल के अलग-अलग पार्ट और उनके रेस्पेक्टिव Function के बारे में हमने डिटेल से बातें करी हैं। ये वीडियो आपके मेन एग्जाम में आपको काफ़ी सारा कॉन्सेप्ट बूस्टिंग का काम करेगा। तो देखते हैं सेल के स्ट्रक्चर और Function. जहां से अभी आप देख रहे हो मेरे पास एक थ्री डी डायग्राम है सेल का, वो कुछ इस तरीके से दिखता है हमको जनरली एक सेल। इसके अंदर की ओर जाएंगे तो आपको देखिए अलग तरह का स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पे हमको सेल के जो मेन मेन कंपोनेंट हैं वो एक तरीके से दिखाई दे रहा है। आप इसको बड़ी आसानी से टिल्ट करके देख सकते हैं और यहाँ पे पाओगे कि सेल के अंदर nucleus, nucleolus, mitochondria, rough and smooth endoplasmic reticulum जैसे कई चीज़ें दिख रही हैं। तो चलिए इसी सेल को हम एक्सप्लेन करते हैं वन बाय वन उनके इंपॉर्टेंट पार्ट्स और उनके इंपॉर्टेंट Function के बारे में।
सबसे पहले हम ये समझ लेते हैं कि सेल क्या है। बेसिकली आपको डेफिनेशन मालूम है, cell is a structure and functional unit of your body. मतलब हमारी बॉडी की जो सबसे छोटी कार्यात्मक और संरचनात्मक इकाई है उसे हम कोशिका यानी कि सेल कहते हैं। अब इसको समझने के लिए हम एक एग्जाम्पल लेंगे थोड़ी देर बाद। इसके एग्जाम्पल के थ्रू हम ये बहुत अच्छे से समझ पाएंगे कि सेल क्या है और सेल कैसे मिलकर के बने हैं और हम सेल का डेफिनेशन ये जो कहते हैं स्ट्रक्चरल एंड functional यूनिट वो क्यों कहते हैं। बेसिकली अगर हम सेल को डिवाइड करेंगे तो हम सेल को दो टाइप में डिवाइड कर सकते हैं। ये है प्रोकैरियोट और यूकैरियोट। प्रोकैरियोट मतलब ऐसे सेल्स होते हैं जिनमें nucleus नहीं होता और इसे समझने के लिए हम एक ट्रिक बना सकते हैं, प्रो मतलब पहले, और जब कोई चीज़ पहले निर्मित होती है तो उसके स्ट्रक्चर में उतना कॉम्प्लेक्सिटी या मॉडिफिकेशन नहीं होता। So prokaryotic are those cell which do not have nucleus. इसके बाद दूसरा टाइप होता है यूकैरियोट। प्रोकैरियोट के बाद जो सेल बने हैं उसे हम यूकैरियोट सेल कहते हैं। इनमें डिफरेंट organelles, डिफरेंट टाइप के प्लांट जो है इनके एग्जाम्पल हैं, फंगी है इनके एग्जाम्पल हैं, मशरूम, प्रोटोजोआ, एनिमल सेल या ह्यूमन सेल भी इसके एग्जाम्पल हैं। तो प्रोकैरियोट और यूकैरियोट में डिफरेंस, मेजर डिफरेंस ये हुआ कि प्रोकैरियोट में nucleus नहीं होता और यूकैरियोट में nucleus के साथ साथ डिफरेंट टाइप के organelles भी मैच्योर्ड अमाउंट में होते हैं। आइए अब हम समझ लेते हैं सेल को ये जो स्ट्रक्चर एंड functional यूनिट कहा गया है वो क्यों कहा है। अब अपने स्क्रीन के राइट साइड में आप देख सकते हैं ये एक ईंट का एग्जाम्पल है। सेल को समझाने के लिए हम एक बेसिक ईंट यानी ब्रिक्स का एग्जाम्पल लेते हैं। जिस तरह से एक छोटी ईंट घर बनाने की इकाई होती है, वैसे ही एक सेल पूरी बॉडी को बनाने का यूनिट होता है। सिंगल ईंट किसी काम का नहीं है, कोई स्ट्रक्चर प्रोवाइड नहीं कर सकता। दो ईंट भी किसी काम के नहीं है, बट दो से तीन, चार, पाँच, छह और इस तरह से कुल मिला के मल्टीपल सेल जब एक साथ एक साथ ग्रुप में बना लेते हैं तब ये मल्टीपल सेल यानी ग्रुप ऑफ सेल एक बॉडी यानी कि टिश्यू यानी कि ऑर्गन और कंप्लीटली एक functional ऑर्गन सिस्टम का डेवलपमेंट करती है। आइए अब हम बात कर लेते हैं सेल के कौन-कौन से मेन इंपॉर्टेंट organelles होते हैं।
उनका लोकेशन कहाँ है और उनके फंक्शन के बारे में हम अगले स्लाइड में देखेंगे। ये स्लाइड आपको बताएगा Cell के डिफरेंट organelles यानी कि parts with their respective location. सबसे पहला जो पार्ट है Cell का वो है Cell Membrane, दूसरा जो पार्ट है वह है गोल्गी एपरेटस, तीसरा पार्ट है गोल्गी वेसिकल्स, चौथा पार्ट है nucleus, देन उसके बाद न्यूक्लियोलस, न्यूक्लियोलस के बाद है लाइसोसोम, लाइसोसोम के बाद है राइबोसोम, राइबोसोम के बाद हम बात करेंगे माइक्रोट्यूब्यूल्स की, माइक्रोट्यूब्यूल के बाद है cytoplasm, cytoplasm के बाद हमारा अगला जो पार्ट है वो है पिनोसाइटिक वेसिकल्स, पिनोसाइटिक वेसिकल के बाद है rough endoplasmic reticulum, then centrioles, centrioles के बाद आता है वैक्यूल, वैक्यूल के बाद the most important part of the cell is mitochondria, then at the last smooth endoplasmic reticulum जिसे हम स्मूथ ईपीआर भी कहते हैं। आइए अब हम बात करते हैं हमारे सबसे पहले organelles यानी कि सबसे पहले structure of the cell, that is cell membrane. Cell membrane बहुत क्लियर है, बहुत सिंपल है, जैसे ही नाम से स्पष्ट है, Cell का membrane is called cell membrane. तो मेम्ब्रेन क्या है ये समझ लेते हैं, फिर Cell Membrane समझने में हमें कोई भी तकलीफ नहीं होगी। मेम्ब्रेन मतलब होता है एक आउटर लेयर, एक झिल्ली, एक लेयर जो किसी भी Cell को एक्स्ट्रा सेल्यूलर और इंट्रा सेल्यूलर यानी कि बाहर और अंदर ये दो पार्ट में डिवाइड करती है। Cell membrane basically semi permeable membrane जैसा काम करता है। इसमें से सिर्फ सेलेक्टिव मॉलिक्यूल ही मूव करते हैं और Cell Membrane बेसिकली फॉस्फोलिपिड यानी कि फॉस्फोलिपिड के बाईलेयर से मिलकर बना हुआ होता है। इस फॉस्फोलिपिड के बाईलेयर में हमारे पास जो स्ट्रक्चर होंगे उसे हम हेड स्ट्रक्चर और टेल स्ट्रक्चर भी कह सकते हैं। हेड स्ट्रक्चर और टेल स्ट्रक्चर का मतलब होता है हाइड्रोफिलिक एंड लिपोफिलिक। हाइड्रो मतलब होता है वाटर एंड फिलिक मतलब होता है लविंग। सो ऐसे ग्रुप, ऐसे मॉलिक्यूल जो हाइड्रोफिलिक होंगे वो वाटर लविंग होंगे और उसमें से वाटर सोल्युबल जो भी कंपोनेंट हैं वो Cell के बाहर से अंदर आ सकते हैं। वैसे ही लिपोफिलिक होता है। लिपोफिलिक मतलब होता है लिपिड लविंग सब्सटेंस। ऐसे सब्सटेंस, ऐसे मॉलिक्यूल जो लिपिड सॉल्युबल होते हैं वो लिपिड के साथ कंपैटिबिलिटी शो करेंगे। इस Cell Membrane के फंक्शन का इंपॉर्टेंट पार्ट यह है कि ये Cell Membrane Cell को एक स्ट्रक्चर प्रोवाइड कराता है। आइए हम दो एग्जांपल लेकर इस चीज को बहुत अच्छे समझने का प्रयास करते हैं। हम दो एग्जांपल लेते हैं। पहला एग्जांपल है बलून का। एक बलून जिसमें हमने पानी को भर दिया है तो वो पानी को अपना स्ट्रक्चर प्रोवाइड कराएगा, यानी कि Cell Membrane का काम बिल्कुल वैसा ही है जैसा एक बलून और उस बलून के अंदर भरा हुआ लिक्विड या पानी। दूसरा एग्जाम्पल एक्वेरियम का हम ले लेते हैं। एक्वेरियम जो कि बाहर ग्लास से बना हुआ होता है, उसके अंदर बहुत सारे ornamental substance as well as living substance fish रखे हुए होते हैं। ये जो ग्लास है एक्वेरियम का, ये अंदर के कंपोनेंट यानी कि फिश और जितने ऑर्नामेंटल कंपोनेंट्स हैं उनको प्रोटेक्शन प्रोवाइड कराता है। यही काम हमारे Cell Membrane का भी है। Cell Membrane सेलेक्टिवली किसी भी मॉलिक्यूल्स को अपने अंदर और अपने से बाहर यानी इंट्रासेलुलर और एक्स्ट्रासेलुलर की मूवमेंट को अलाउ करता है। इसे समझने के लिए हमने एक डायग्राम यूज किया है और इसमें हमने कुछ एनिमेशन दिखाया है। तो आप अपने स्क्रीन के राइट साइड में देखेंगे तो एक पहला जो ड्रग है, ये लाल कलर का जो हम डिनोट कर रहे हैं, इसका साइज छोटा है और ये लिपिड सॉल्युबल है, तो ये इस तरह से लिपिड के बायलेयर को क्रॉस करता हुआ Cell के एक्स्ट्रा से Cell के इंट्रासेलुलर स्पेस में आ गया।
अब हम दूसरा एग्जांपल कंसिडर करते हैं जिसे हमने ब्लू कलर के डॉट से रिप्रेजेंट किया है। ये जो ब्लू कलर का डॉट है वो नॉन लिपिड सॉल्युबल ड्रग है, तो ये लिपिड में सॉल्युबल तो नहीं होगा, बट ये फिल्ट्रेशन के थ्रू सेल में प्रेजेंट पोर्स के थ्रू होता हुआ एक्स्ट्रा सेलुलर से इंट्रासेलुलर में आ जाएगा। ये देखिए मूव करता हुआ हमारा जो मॉलिक्यूल है वो पोर से होता हुआ आ गया। लेकिन अगर कोई एक्स्ट्रा सेलुलर सब्सटेंस ऐसा है, कोई मॉलिक्यूल ऐसा है जिसका साइज भी बड़ा है और वो लिपिड सॉल्युबल भी नहीं है, तो वो सेल के बाहर से सेल के अंदर एंटर नहीं कर पाएगा। आइए अब हम बात करते हैं अगले एपरेटस की, जो है गोल्गी एपरेटस। गोल्गी एपरेटस बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। कई बुक्स में इसे गोल्गी बॉडी, गोल्गी कॉम्प्लेक्स या डिक्टोसोम के नाम से भी जानते हैं। गोल्गी बॉडी एक ऐसा पार्ट है जो बेसिकली पोस्ट ऑफिस के जैसा काम करता है। पोस्ट ऑफिस मतलब होता है कि ये किसी भी लेटर को सिलेक्ट करता है, स्टोर करता है और उसके पर्टिकुलर डेजिग्नेशन तक या उसके डेस्टिनेशन तक उसको सप्लाई करता है। गोल्गी बॉडी का काम यह है कि स्ट्रक्चरल प्रोटीन बनाना, जो हमें मैसेंजर आरएनए के थ्रू मिला था उसी तरह के प्रोटीन को बनाना और उस प्रोटीन को बनाने के बाद जिस पर्टिकुलर पार्ट तक उस प्रोटीन की जरूरत है वहां तक सप्लाई करना। हमारा जो अगला पार्ट है वह है central part of the cell, that is nucleus as well as nucleolus. हमने दोनों को यहाँ पे एक साथ समझाया है। न्यूक्लियोलस सेल का सेंटर पॉइंट है जो काफी सारे एक्टिविटी को कंट्रोल करता है। आपके राइट साइड में जो डायग्राम है इसमें आप देख सकते हैं कि न्यूक्लियोलस एक nucleus के अंदर है और ये nucleus nuclear envelope, nuclear pore, nucleoplasm और क्रोमेटिन, इन सब का एक कॉम्बिनेशन है। बेसिकली nucleus एक डिस्टिंक्ट स्ट्रक्चर है जो यूकैरियोटिक सेल में पाया जाता है। हमने पहले डिस्कस किया कि प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक सेल में जो मेन डिफरेंस है वह है न्यूक्लियोलस का, nucleus का, जो कि प्रोकैरियोटिक में एब्सेंट बट यूकैरियोटिक में प्रेजेंट होता है। यानी कि इससे साफ है कि यूकैरियोटिक मोस्ट एडवांस और मॉडिफाइड Cell Structure है। Nucleus का जो मेन काम है वो assembling of ribosome, modification and transfer of RNA and signalling process में ये काम करता है। बेसिकली nucleus की अगर हम बात करें तो nucleus पूरे सेल का कंट्रोलिंग सेंटर होता है। Nucleus का इंपॉर्टेंट काम तो और भी बहुत सारे हैं, जिसमें से मुख्य रूप से प्रोटीन सिंथेसिस, राइबोसोम के सब यूनिट का फॉर्मेशन करना और न्यूक्लियोसाइड के आगे का जो प्रोसेशन है that's called chromatin and all, उनको प्रोसेस करना nucleus का मेन काम होता है। नेक्स्ट पार्ट है लाइसोसोम। लाइसोसोम काफी कई कारणों से इंपॉर्टेंट हो जाता है। लाइसोसोम एक लाइसिन एंजाइम है जो किसी भी सेल को लाइसिस करने का काम करता है। यहाँ पे इसे एक नाम और दिया गया है कॉल्ड सुसाइडल ग्लैंड, यानी कि ये सेल को ही डाइजेस्ट करने का काम करता है, इसलिए इसे हम लाइसोसोम कहते हैं। लाइसोसोम की इंपॉर्टेंस तब और बढ़ जाती है जब कोई फॉरेन सब्सटेंस आपकी बॉडी को हार्मफुल कॉज करने वाले एंटीजन या बैक्टीरिया आपके सेल के अंदर पहुंचते हैं, तो ये in the presence of lysosome, और लाइसोसोम एक लाइसिन एंजाइम सिक्रेट करता है, तो लाइसोसोम और लाइसिन इन दोनों के साथ मिलकर के वो डाइजेस्ट होता है, फिर वो फैगोसाइटोसिस के थ्रू सेल के द्वारा डाइजेस्ट कर लिया जाता है एंड then ऐसे एक्सोसाइटोसिस के द्वारा सेल बॉडी से बाहर निकाल देता है।
The function of ribosome is mainly to remove the waste as well as destroying the cell after its death. अगर सेल डेथ हो जाती है सेल की किसी कारण से, तो सेल को डाइजेस्ट करना और बाहर से आने वाले फॉरेन मॉलिक्यूल जो कि अनवांटेड होंगे इनको भी डाइजेस्ट करना मुख्य रूप से लाइसोसोम का काम होता है। मैक्रोमोलिक्यूल और दूसरे टाइप के मॉलिक्यूल जिनका नंबर ऑफ, अ, एटम्स ज्यादा होते हैं, न्यूक्लिक एसिड सिंथेसिस के लिए, पॉलीमर एंड प्रोटीन सिंथेसिस के लिए भी रिस्पॉन्सिबल होते हैं। बेसिकली राइबोसोम और जो लाइसोसोम है एक साथ अटैच होते हैं, जिनको हम आगे की वीडियो में देखेंगे। अटैच होने का मतलब उनके फंक्शनल अटैचमेंट से है। आइए अब हम बात करें राइबोसोम की। The function of ribosome is to synthesize the protein as directed in the messenger RNA. Messenger RNA protein synthesis के कोड को लेकर के आता है, जिसको कॉल्ड मैसेंजर आरएनए। उस कोड में कौन सा प्रोटीन बनाना है, किस तरह का प्रोटीन बनाना है, उसकी पूरी जानकारी एक कोड के फॉर्म में कोड होती है, कोडेड होती है। और ये राइबोसोम जो है वो अपने हिसाब से उस प्रोटीन के बनाने के कोड को डीकोड करके प्रोटीन सिंथेसिस का काम करते हैं और फिर थ्रू आउट द बॉडी जहां पे जिस प्रोटीन की जरूरत होती है वहां तक ये सप्लाई करते हैं। ये फ्री पार्टिकल्स के फॉर्म में सेल में प्रेजेंट होते हैं। एक सबसे दूसरी इंपॉर्टेंट बात यह है कि प्रोकैरियोट बैक्टीरिया और यूकैरियोटिक सेल जैसे एनिमल सेल, फंगल सेल, इन सब के सेल में भी ये पाए जाते हैं। तो राइबोसोम प्रोकैरियोट में भी पाया जाएगा और ये राइबोसोम यूकैरियोट में भी पाया जाएगा। आइए अब हम बात करते हैं हमारे अगले organelles के बारे में, जो है कि है माइक्रोट्यूब्यूल्स। माइक्रोट्यूब्यूल्स बेसिकली एक माइक्रोस्कोपिक होलो ट्यूब जैसा स्ट्रक्चर होते हैं जो protein, alpha protein, beta tubulin, इन सब के मिलकर के एक साइटोस्केलेटन का निर्माण करते हैं। साइटोस्केलेटन एक स्केलेटल जैसा स्ट्रक्चर होता है जो कि सेल को एक स्टेबिलिटी और एक बेस प्रोवाइड कराता है। इनका जो नेटवर्क है वो प्रोटीन फिलामेंट से मिलकर बना हुआ होता है और ये पूरे सेल तक फैले हुए होते हैं, जो सेल को शेप और उनको स्टैंड करने की एबिलिटी प्रोवाइड कराते हैं, मतलब उनको बेस प्रोवाइड कराते हैं। माइक्रोट्यूब्यूल बेसिकली लार्जेस्ट स्ट्रक्चर है किसी भी साइटोस्केलेटन के, जो बेसिकली 24 नैनोमीटर के आसपास का थिकनेस लिए होते हैं। इनका रोल मुख्य रूप से सेल के मूवमेंट, सेल डिवीजन और सेल के जो मटेरियल है उनको सेल डिवीजन के लिए ट्रांसपोर्ट करने में ये रिस्पॉन्सिबल, अ, रोल प्ले करते हैं। माइक्रोट्यूब्यूल लिया और फ्लैजिला इनका स्ट्रक्चर का निर्माण भी करते हैं, जो कि मूवमेंट के लिए काफी हद तक रिस्पॉन्सिबल होता है। ह्यूमन में, अ, सिलिया के जो फॉर्म होते हैं वो ट्रैकिया में पाए जाते हैं ताकि ये मूवमेंट को अलाउ कर सकें। ये हमारे इसोफेगस के पास भी पाए जाते हैं और डिफरेंट कंपोनेंट के पास भी पाए जाते हैं, ट्रैकिया में भी पाए जाते हैं, ताकि ये डस्ट और फॉरेन पार्टिकल को अंदर पेनिट्रेट होने से रोक सकें। आइए अब हम अपने नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पार्ट के बारे में बात कर लेते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है cytoplasm. Cytoplasm मतलब होता है सेल का प्लाज्म, यानी कि सेल के अंदर जो एक लिक्विड थिक विस्कस सब्सटेंस पाया जाता है इसे हम cytoplasm कहते हैं। बेसिकली cytoplasm एक जेल जैसा स्ट्रक्चर होता है जो कि सेल मेम्ब्रेन के अंदर प्रेजेंट होगा और जो कि water, protein, lipid, nucleic acid और कुछ इनऑर्गेनिक सॉल्ट से मिलकर के बना हुआ होता है। सेल के जितने भी मेटाबॉलिक फंक्शन हैं वो जैसे कि Cell के अंदर का transfer of the one component into other component या Cell के डाइजेशन का प्रोसेस, वो Cell के cytoplasm के अंदर ही होता है। और जितने जो सब सेलुलर स्ट्रक्चर हैं जैसे ribosome, plasmid and cytoplasmic granules, वो इसी cytoplasm के अंदर भी लोकेटेड होते हैं। अगर हम यूकैरियोटिक Cell की बात करेंगे तो यूकैरियोटिक Cell में Cell membrane, nucleus और cytoplasm तीनों एक दूसरे से सेपरेट होते हैं, यानी कि Cell membrane के अंदर केवल और केवल nucleus को छोड़ करके बाकी जितने कंपोनेंट होंगे उन सबको हम cytoplasm भी कह सकते हैं। Cytoplasm का जो स्ट्रक्चर है या जो उसके फिजिकल स्टेट है वो वेरिएबल है। कभी ये लिक्विड के फॉर्म में पाया जाता है, कभी ये थिक विस्कस जेल जैसे स्ट्रक्चर में पाया जाता है। तो इनकी जो वेरिएबिलिटी है वो डिपेंड करता है। बेसिकली cytoplasm का जो मेन फंक्शन है वो Cell के organelles को और सेल्यूलर मॉलिक्यूल को सपोर्ट और सस्पेंशन प्रोवाइड कराना है। बहुत सारे Cell के जो प्रोसेस हैं वो इसी cytoplasm के अंदर होते हैं, जिनमें से मुख्य रूप से प्रोटीन सिंथेसिस करना इसका प्राइमरी काम होता है। साथ ही साथ ये जो Cell के रेस्पिरेशन है, जिनके अंदर हम अगर बात करेंगे Cell के रेस्पिरेशन के अंदर के, तो ग्लाइकोलाइसिस आएगा, माइटोसिस आएगा, मियोसिस आएगा, इन सब के साथ भी ये मिलकर के काम करता है। बेसिकली जैसे कुछ हार्मोन्स भी हैं Cell के अंदर, वो भी इसी सेलुलर सब्सटेंस के अंदर डिसॉल्व होते हैं। हमारा जो अगला पार्ट है वह है पिनोसाइटिक वेसिकल्स। पिनोसाइटिक वेसिकल्स मतलब ऐसे वेसिकल हैं जो पिनोसाइटोसिस के प्रोसेस को परफॉर्म करते हैं। तो सबसे पहले हम समझ लेते हैं कि पिनोसाइटोसिस है क्या और इसका मेन काम क्या है, यानी कि पिनोसाइटोसिस वेसिकल्स का मेन काम क्या है। आप इस डायग्राम में देख पा रहे हैं कि हमारे पास लगभग बहुत सारे सब्सटेंस हैं, एक्स्ट्रा सेलुलर सब्सटेंस हैं, उनको इस वेसिकल्स के द्वारा इंगल्फ किया जा रहा है। सो, अगर हम बात करेंगे पिनोसाइटोसिस की तो सबसे पहले हमारे पास दो टर्म्स हैं, इन टर्म्स को समझ लेते हैं। पहला होता है एंडोसाइटोसिस, दूसरा होता है एक्सोसाइटोसिस। अब एंडोसाइटोसिस और एक्सोसाइटोसिस को अगर हम लिक्विड या सॉलिड के इंगल्फिंग या एक्सक्रीशन के पॉइंट ऑफ व्यू से समझना चाहें तो दो पार्ट के इसके और डिवाइड कर सकते हैं। ये दोनों के अंदर कंक्लूड किए जा सकते हैं। पहला होगा उसमें से पिनोसाइटोसिस और दूसरा होगा फैगोसाइटोसिस। पिनोसाइटोसिस और फेगोसाइटोसिस में बेसिक अंतर सिर्फ इतना है कि पिनोसाइटोसिस किसी भी Cell के द्वारा उस लिक्विड जैसे स्ट्रक्चर को इंगल्फ किया जाएगा, जबकि फेगोसाइटोसिस में Cell किसी सॉलिड पार्टिकल को इंगल्फ करेगा या उसे एक्सक्रीट आउट करेगा। पीनो को समझने के लिए हम पीना का वर्ड भी वर्ड यूज कर सकते हैं। पीना is generally use for liquid. Liquid substance को पीते हैं तो यहाँ पे जो Cell है वो भी लिक्विड सब्सटेंस को यूज कर रहा है, इंगल्फ कर रहा है, तो वो पिनोसाइटोसिस कहलाता है। जब कभी भी Cell अपने बाहर के आने वाले सब्सटेंस को अपने लिए हार्मफुल समझता है, ये Cell उनको डाइजेस्ट करना चाहता है, उस केस में भी ये पिनोसाइटोसिक जो वेसिकल्स हैं उनके थ्रू उसको अंदर लेके आते हैं और उनको डाइजेस्ट करते हैं। प्लस कभी-कभी जो न्यूट्रिएंट हमारी बॉडी के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, पर वो डिफरेंट जो मूवमेंट ऑफ सेल्स के अंदर हैं उनको ज़रा अगर ये एब्जॉर्ब नहीं कर पाता है तो specific transport mechanism that's called pinocytosis, इनके थ्रू वो न्यूट्रिएंट को एब्जॉर्ब करता है।
पिनोसाइटोसिस न्यूट्रिएंट को एब्जॉर्ब करके आपके सेल के रेस्पेक्टिव पार्ट तक वह पहुंचाता है और उससे फिर बॉडी प्रोसेस करके फर्दर एनर्जी यूज करती है। तो अगर हम बात करें एग्जांपल की, तो हमारे पास एग्जांपल है कि जो ह्यूमन एग सेल्स हैं वो न्यूट्रिएंट को बिफोर फर्टिलाइजेशन एब्जॉर्ब करने के लिए ये पिनोसाइटोसिस के थ्रू न्यूट्रिएंट को एब्जॉर्ब करते हैं। सो हम कह सकते हैं कि pinocytosis is a cell drinking and phagocytosis is a cell eating. इन दोनों मेथड को यूज करते हुए सेल अपना न्यूट्रिएंट भी एब्जॉर्ब करते हैं, एज वेल एज जो टॉक्सिक सब्सटेंस है मेटाबॉलिक होने के बाद जो लाइसोसोम के द्वारा डाइजेस्ट हो चुके होते हैं उनको ये सेल के बाहर भी एक्सक्रीट करने का काम करते हैं। हमारा जो अगला पार्ट है वह है एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के दो मेन सब टाइप होते हैं, एक होता है रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम और दूसरा होता है स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। इस डायग्राम में हमने दोनों को समझाया है, जिसका रेफरेंस भी हमने यहाँ पे कोट किया है। इस डायग्राम में आप पा रहे हैं कि आपके स्टार्टिंग में towards left hand side to right hand side जो पहला स्ट्रक्चर है जिसमें क्लियर दिख रहा है लाइट कलर में, यह है स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, जबकि इसी का जो डार्कर वर्जन है इस डायग्राम में वो है रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। इस रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में राइबोसोम भी पाए जाते हैं, जिसे हमने पहले देखा, वो भी प्रोटीन सिंथेसिस के लिए काम करता है, और उसके पास में न्यूक्लियर एनवेलप होगा और nucleus होगा। मतलब ये कह सकते हैं कि nucleus, nucleus के अंदर न्यूक्लियर, न्यूक्लियोलस और राइबोसोम और फिर रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम एक दूसरे के साथ इंटरलिंक्ड है। अगर हम बात करते हैं रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की, तो उनका जो मेन रोल है बेसिकली सेल के अंदर वो एसोसिएट होता है प्रोटीन सिंथेसिस के लिए, यानी कि जो रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है उसका मेन और इंपॉर्टेंट काम प्रोटीन सिंथेसिस करना का होता है। सेल के रिकवरी के लिए मेन जो प्रोसेस है वो है प्रोटीन सिंथेसिस का, प्रोटीन की आवश्यकता होती है और उसका काम होता है एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का, वो भी खासकर रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का। So rough endoplasmic reticulum is very much important for the prevention and maintenance of the shape by secreting और फॉर्मिंग द प्रोटीन। हमारा अगला इंपॉर्टेंट पार्ट है माइटोकॉन्ड्रिया। माइटोकॉन्ड्रिया बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है जिसे हम सेल का पावर हाउस भी कहते हैं। सेल का पावर हाउस कहने का पीछे रीजन ये है कि because it generate the power which is used for the normal processing and functionalization of the cell. Cell किसी भी एक्टिविटी को करने के लिए जो सेल को एनर्जी की जरूरत पड़ती है वो एनर्जी हमें सेल के माइटोकॉन्ड्रिया के द्वारा दिया जाता है। बेसिकली ये साइटोप्लाज्मिक organelles है और इसके बहुत सारे इंपॉर्टेंट फंक्शन में से है क्रेब्स साइकिल को सिंथेसिस करना, उसको फंक्शन करना और उसके द्वारा क्रेब्स साइकिल के सिंथेसिस के कारण से जो एनर्जी प्रोड्यूस होगी उस एनर्जी का यूज बेसिकली दूसरे कंपोनेंट को फंक्शन करने के लिए या सेल के जितने अदर टास्क हैं उनको करने के लिए ये यूज करता है। माइटोकॉन्ड्रिया का जो साइज रेंज है 0.5 टू 1 माइक्रोमीटर के आसपास डायमीटर में होता है और mitochondria basically other cell activity जैसे cell signalling, cellular differentiation, cell sequences और control of the cell cycle and growth, इनमें भी रिस्पॉन्सिबल रोल प्ले करता है। सेल सिग्नलिंग यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट वर्ड है। सेल सिग्नलिंग का मतलब होता है कि जब सेल दूसरे सेल से एडजेसेंट या नियर बाई सेल से कम्युनिकेट करना चाहता है, दैट्स कॉल्ड सेल सिग्नलिंग। हमने सेलुलर अडॉप्टेशन और सेल इंजरी केस में ये भी पढ़ा है कि जब कोई ऐसे फैक्टर, चाहे वो फिजिकल हो, केमिकल हो, बायोलॉजिकल हो, वो अगर हमारे माइटोकॉन्ड्रिया को डैमेज करते हैं तो उससे सेल की एक्टिविटी डैमेज होती है, और अगर वो जो डैमेज करने वाले कॉजेस हैं वो रिवर्सिबल पॉइंट से ज़्यादा होते हैं तो वो कन्वर्ट हो जाता है इरिवर्सिबल सेल इंजरी में। और उस केस में माइटोकॉन्ड्रिया एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है ताकि सेल बॉडीज को सफिशिएंट अमाउंट में एनर्जी प्रोवाइड कर सके और उस पॉइंट ऑफ रिकवरी तक पहुंचने से पहले ही सेल को स्टेबलाइज कर ले या सेल को स्टेबल करने के लिए प्रयास करे, जस्ट कॉल्ड सेल्यूलर अडॉप्टेशन। तो ये इंपॉर्टेंट पार्ट था माइटोकॉन्ड्रिया का। Thank you for watching this video.